हेलो स्टूडेंट्स, मैं नीना रस्तोगी, CHANAKYA PRATIYOGITA ACADEMY Moradabad से। आज मैं आपके लिए हिंदी के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस जो ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए हैं उसका फोर्थ सेट लेकर आई हूँ। तो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, लिंग बताइए। मनगढ़ंत में लिंग बताना है हमें कि ये स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है या उभयलिंग है या नपुंसक लिंग है। तो मन गढ़ंत, गढ़ंत जो वर्ड होता है वो एंड में आ रहा है और गढ़ंत कहानी गढ़ लिया, ये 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 इस तरीके से आ जाता है। तो ये इसका ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है, पुल्लिंग शब्द है, pulling, A option correct answer. Next question पे बढ़ते हैं स्टूडेंट। हिंदी साहित्य का इतिहास लिखने वाले लेखक कौन थे? तो हिंदी साहित्य का इतिहास लिखने वाले लेखक कौन थे? रामचंद्र शुक्ल थे या शिव सिंह सेंगर थे, ये शिव सिंह सेंगर नाम है इनका, या जॉर्ज ग्रियर्सन थे या गार्सा दा गार्सा दा तासी थे। तो जो ये नहीं पूछ रहा कि पहले कौन थे, बस ये पूछा है कि कौन थे, तो ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल आ जाएगा। अगर क्वेश्चन ये आता लिखने वाले पहले लेखक कौन थे, तो पहले लेखक थे हमारे गार्सा दा तासी। चूंकि सादा सिंपल क्वेश्चन आया है लिखने वाले लेखक कौन थे, इसलिए हमने रामचंद्र शुक्ल पर टिक लगाया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन स्टूडेंट्स, सर पर सवार रहना मुहावरे का क्या अर्थ है? सर पर सवार रहना भाग जाना, या मरने मारने पर उतावला होना, या पीछे पड़ना, या बाधक होना। तो इसका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है, पीछे पड़ना। सर पर सवार रहना यानी पीछे पड़ना। अगला क्वेश्चन, खेत रहना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? खेत रहना शहीद होना, या सफल होना, या निराश होना, या लाभान्वित होना। तो इसका जो सही अर्थ है खेत रहने का वो है शहीद हो जाना, युद्ध में सही शहीद हो जाना। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा विकल्प कर्तवाच्य का उदाहरण है? कर्तवाच्य वो होता है जिसमें पहले कर्ता, फिर कर्म, फिर क्रिया का यूज होता है। तो सादा सिंपल सेंटेंस, सादा सिंपल सेंटेंस देखिए, छात्रों को मैदान पर इकट्ठा किया, मेरी दादी रोज रामायण का पाठ करती हैं, पुलिस के द्वारा लाठीचार्ज कर दिया गया गया, प्रधानमंत्री द्वारा कल भाषण दिया जाएगा। तो वो पूछ रहा है कौन सा कर्तवाच्य का उदाहरण, छात्रों को मैदान पर इकट्ठा किया गया, या इसमें है नहीं है चूंकि इसलिए इसे नहीं मानेंगे। लाठीचार्ज कर दिया, कर दिया गया होना चाहिए था, छात्रों को मैदान पर इकट्ठा किया। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है इसका।
निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से रेखांकित पद का उचित कारक पहचानना है। उचित कारक पहचानना है स्टूडेंट, तो कारक के चिन्ह हमें पता होंगे तो हम आराम से पहचान सकते हैं। देखिए इसमें मे के नीचे अंडरलाइन की हुई है, जब मे के नीचे अंडरलाइन है रेखांकित में पूछ रहा है तो मे का सेंस आना चाहिए अंदर। बोतल में दूध बचा है यानी बोतल के अंदर, तो संबोधन भी नहीं हुआ, संबंध भी नहीं हुआ, कर्म भी नहीं हुआ। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है अधिकरण कारक, क्योंकि जो इसका चिन्ह है वो होता है मे पर ऊपर, मे पर ऊपर। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से सही कर्ता कारक विभक्ति पहचाननी है। कर्ता कारक की जो सही विभक्ति है, तो सभी को पता होगा कि कर्ता कारक जो होता है उसका चिन्ह क्या होता है, ने। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है ने। अगला क्वेश्चन है, अधिकरण कारक की विभक्ति पहचाननी है। अधिकरण कारक की विभक्ति क्या है? रा रे तो संबंध कारक की हो गई, और से के द्वारा करण कारक की हो गई, हे रे अरे संबोधन कारक की हो गई। ये आ गया मैं और पर, मैं पर अधिकरण कारक की विभक्ति है स्टूडेंट्स, फोर्थ आंसर सही है। अगला क्वेश्चन है, हे भगवान मेरी मनोकामना भी पूर्ण कीजिए। इसमें कारक का भेद बताना है। मेरी मनोकामना भी पूर्ण कीजिए, हे भगवान ये आपका चिन्ह लग रहा है, और ये चिन्ह किसका है आपका? अधिकरण में भी नहीं होता, संबंध में भी नहीं होता, अपादान में भी नहीं होता, संबोधन, संबोधन कारक student, D option correct answer है इसका। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित विकल्पों में से किसमें अपादान कारक है? मोहन ने पत्र लिखा, या हम आंखों से देखते हैं, या बिल्ली छत से कूद पड़ी, या गीता का भाई आया। तो अपादान कारक का जो चिन्ह होता है वो से होता है, और से का जो चिन्ह होता है वो अलग करने के सेंस में यूज होता है, जहां एक चीज दूसरी चीज से अलग हो रही है। देखिए ये है बिल्ली छत से कूद पड़ी, बिल्ली छत से अलग हो रही है, इसलिए ये अपादान कारक का चिन्ह है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, किस वाक्य में करण कारक का प्रयोग किया गया है? यह पुस्तक सीता को दे दी, सुरेश मीना के लिए खाना लाया, उनको पढ़ना चाहिए, साधुओं की संगति से बुद्धि सुधरती है। देखिए पुस्तक सीता को दे दी, देने का सेंस आ रहा है तो संप्रदान कारक हो गया। सुरेश मीना के लिए खाना लाया, देने के लिए आ रहा है तो भी ये संप्रदान हो गया। उनको पढ़ना चाहिए, को चिन्ह आ रहा है, ये आपका कर्म कारक हो गया। साधुओं की संगति से बुद्धि सुधरती है, से यानी संगति के द्वारा, तो ये हो गया आपका कौन सा कारक? करण कारक पूछ रहा है, करण कारक। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है।
शोभा कमरे के अंदर है, इस वाक्य में कौन सा कारक है? कमरे के अंदर है, के अंदर यानी कमरे में है, तो संबंध कारक है या अपादान है या अधिकरण है या संबंध। तो अभी मैंने पीछे भी अगला जो क्वेश्चन कराया था उसमें भी आया था ये वाला कि में का सेंस आता है तो अधिकरण कारक पे टिक लगाते हैं। तीसरा ऑप्शन करेक्ट है इसका। नेक्स्ट है आपका संबंध कारक परसर्ग का प्रयोग किया गया है। संबंध कारक का किसमें यूज किया गया है? राम ने रावण को बाण से मारा, सीता ने रोटी खाई, मेरी पुस्तक कहाँ है, कपिल गेंद से खेल रहा है। संबंध जहाँ न, यहाँ तो कोई संबंध नजर नहीं आ रहा। सीता ने रोटी खाई, इसमें भी कोई संबंध नहीं है। कपिल गेहूं गेंद से खेल रहा है, इसमें भी कोई संबंध। मेरी पुस्तक कहाँ है, मेरा संबंध किससे हो गया आपका? पुस्तक से, तो ये हो गया हमारा संबंध कारक। अगला क्वेश्चन है, तुलसी के वास्ते ही जैसे राम ने अवतार लिया। तुलसी के वास्ते, इसमें कर्ता कारक है, संप्रदान है, करण है या कर्म है। तो इसमें आपका ना तो कर्ता कारक है, ना करण है, ना कर्म है। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है, संप्रदान कारक। नेक्स्ट है, उद्धरण संधि का संधि विच्छेद बताना है। उद्धरण, उद्धरण का जो सही संधि विच्छेद है स्टूडेंट्स, वो ना तो ये है क्योंकि इसमें हलंत नहीं आ रहा, ये व्यंजन संधि है, ना ये होगा क्योंकि इससे आप इसे कोई चेंज ही नहीं हो रहा इसके अंदर। इसका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है, उत प्लस हरण। इसका रूल है एक, जब ता या दा के आगे या तो ता हो या दा हो, उसके आगे यदि हा आता है तो इसको ता और दा को धा में चेंज कर देते हैं। मतलब ता को भी चेंज करना है और हमें हा को भी चेंज करना है। तो ता की जगह आपका दा आ गया और हा की जगह धा आ गया, इसलिए बन गई उद्धरण। तो इसका डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है, नहीं सी ऑप्शन सॉरी। बच्चा शब्द की भाववाचक संज्ञा क्या होगी? देखिए भाववाचक संज्ञा हम तब बनाते हैं जब कोई हमें प्रत्यय लगाना होता है। प्रत्यय जब हम नहीं लगाते तो वो भाववाचक संज्ञा न बन के संज्ञा ही बनता है, चाहे फिर वो व्यक्तिवाचक संज्ञा बन जाए या जातिवाचक संज्ञा बन जाए। जैसे स्त्री शब्द है, स्त्री का जो भाववाचक अगर हमें बनाना होगा तो हम स्त्रीत्व बना देंगे, इसमें हमने त्व प्रत्यय लगा दिया। मानव शब्द है, मानव का अगर हमें भाववाचक बनाना होगा तो हम मानवता बना देंगे, प्रत्यय लगा देंगे। इंसान ने इंसान से इंसानियत बनाया तो हमने इयत प्रत्यय लगा दिया। ऐसे इसमें बच्चा शब्द की भाववाचक पूछ रहा है तो बचका नापन ये तो होता नहीं है वर्ड, बालपन या बचपन, तो देखिए सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है बचपन, पन प्रत्यय लग गया, बच्चे से बचपन।
दामन पकड़ना मुहावरे का क्या अर्थ है? चापलूसी करना, तिरस्कार करना या आश्रय लेना या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए चापलूसी करना दामन पकड़ना नहीं होता, तिरस्कार मतलब किसी का अपमान करना, आश्रय लेना होता है। हमने किसी का सहारा लिया, ये यानी कि दामन पकड़ लिया, दामन पकड़ना, इसका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन बहुत इजी क्वेश्चन है। नभ का समानार्थक पद क्या होता है? नभ कहते हैं हम आकाश को, तो धरती तो नहीं होता, धरती पृथ्वी हो गया। यह देखिए बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है, आकाश। और लास्ट क्वेश्चन पर आते हैं अब हम। घृणा शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? घृणा, विलोम यानी अपोजिट वर्ड, प्रेम, दुख, धक्का या इनमें से कोई नहीं। तो घृणा का उल्टा होता है प्रेम, ए ऑप्शन करेक्ट आंसर। तो स्टूडेंट्स आज के लिए इतना ही काफ़ी है। नेक्स्ट वीडियो लेकर हम आपके लिए फिर हाजिर होते हैं। Thank you.